सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकोट को दबाईए हमारे लेटेस पुडियो सबसे पहले लेगे मुजफरपुर जिले के अहियापुर थाना क्षेत्र में बड़े सेक्स रैकेट और पॉन वीडियो बनाने का चल रहे धंधे का खुलासा हुआ है किराए के मकान में चल रहा था सेक्स रैकेट का भंडा फोड हुआ है इसकी भनक लगने पर सोंबार देर रात को स्थानिय लोगों ने देल व्यापार चलाने वाले गिरों के मास्टर माइंड समेथ चार लोगों को पकड़ लिया इसमें एक आरोपी शराब माफिया दीपक सिंग भी शामिल हैं इस दोरान स्थानिय लोगों ने आरोपियों की जमकर धुनाई की और बंधक बना लिया वहीं बताया जा रहा है कि मौके से करीब आधा दर्जन युवक युवती भाग निकले जिसके बाद स्थानिय लोगों के द्वारा इसकी सुचना मिलने पर मौके पर पहुची पुलिस टीम में चारों को हिरासत में लिया और थाने ले गए पुलिस टीम के तलाशी में कम्वे से नशीली दवाया, शराब और इंजेक्शन भारी मात्रा में जबत किये गए हैं युगतियों को महिला थाना और शराब माफिया को अहियपूर थाना में रखा गया है शराब माफिया मुझफर पूर जिले के मिठन पूर अप्शेतर का रहने वाला है जो कई बार शराब का घंधा करने के आरोप में जेल जा चुका है जेल से जमानत पर छुटने के बाद वहिन दिनों हियपूर इलाके में किराये के मकान में करीब 6 महीने से सेक्स रेकेट चला रहा था जहां पोन वीडियो भी बनाता था स्थानिय लोगों ने पुलिस को बताया कि सोमवार की रात भी एक ग्राहक आया था इसकी भनक लगते ही मोहले के लोगों ने हंगामा कर दिया जबरन कमरे का गेट खुल वाया गया इस दोरान कई लोग वहां से भाग निकले लेकिन वही स्थानिय लोगों ने दो युबती एक नाबालिग युबती और एक शराब माफिया को पकड़ लिया पूछ साच में पता लगा कि शराब माफिया ग्राहकों से ऑनलाइन पेमेंट करवाता था इस दोरान वह चोरी छिपे पोन वीडियो भी बनाता था मुबाइल की जांच में इसका पता लगा है उलिस आगे की कारवाई में जुटी हुई है मुजब फरपुर जनता की आवाज के लिए राहुल रंजन की रिपोर्ट आपदा साहिन के मकाम में बहुत पहले से देवे अपार का काम बाहर के आदमियाकर कर रहा है उसी निसान देही पर आकर छप अमारी कर पकड़ा गया है क्या-क्या मिला है रूम से रूम से कटी है अपती अपती जनक समान मिला है और एक शराब का बोतल मिला है जो आदा खाली हो गया है टेबलेट बगराई मिला है टेबलेट भी है एक क्या करवाई कर आगे की करवाई की जाएगी लड़की से पूस्ताच की हैं क्या बताई है लड़की से पूस्ताच थाना पर किया जागा यहां भीड काफी है इसी के चलते हैं लोग पकड़ के लिए हैं लोग पकड़ा हुआ है लोग को अरेस्ट किया गया है और इसके बाद आगे करवाई की है और इसके बाद में पुलिस ने करवाई की है और इसमें जो एक वीडियो की बात आ रही है उसको भी वेरिफाई किया जा रहा है और आगे करवाई की है